13.8. रोग फैलने के साधन Means of spread of adices हमने पढ़ा कि संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने पर दूसरे व्यक्तियों को भी रोग ग्रसित होने की संभावना बढ़ जाती है रोगी व्यक्ति के संपर्क में आने पर अन्य व्यक्ति को वह रोग कैसे हो सकता है संक्रामक रोग के जीव एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति तक विभिन्ने माध्यमोद्वारा आसानी से फैलते हैं जैसे वायू, जल, भोजन, लेंगिक संपर्क, आदि निमोनिया तथा तपेदिक जैसे रोग वायू के माध्यम से फैलते हैं जब रोगी वेक्ति छीकता है या खास्ता है तो उसकी लार के छीटों के साथ शरीर में उपस्थित रोगों के जिवाणू या विशाणू बाहर आते हैं तथा आसपास उपस्थित स्वस्थ वेक्ति को संक्रमित कर देते हैं जिससे स्वस्थ वेक्ति भी रोग से ग्रसित हो अधिक भीड़ वाले एवं कम रोशन दान वाले घरों में वायू वाहित रोग होनी की संभावना अधिक होती है। लेंगिक संपर्क के कारण भी फैलते हैं। जैसे सिफलिस, एड्स, आदि, एड्स लेंगिक संपर्क के अलावा रक्त आधान, रक्त चढ़ाना, संक्रमित इंजेक्शन, ग्रसित माता द्वारा बच्चे को दुग्ध पान करानी एवं ग्रसित माता से गर्ब के शिशू में भी फैलता है। मनुश्यों में असंक्रमक रोग कैसे हो जाते हैं।